नमस्कार आप देख रहे हैं फिल्मी बीट नंदिनी ने पूर्वी को बहुत सुनाया फिर कह दिया तो मोलकी ही निकली सब कुछ ठीक हो चुका था वी नंदिनी और पूर्वी के बीच कि फिर से मोलकी में नई प्रॉब्लम हो गई और वो भी एक बार फिर से पूर्वी को लेकर ही जिसका अंजाम ये हुआ कि घर से निकलना पड़ा पूर्वी को लेकिन कोई नहीं पूर्वी ने अपनी दो बड़ी responsibility निभा कर निकली है एक तो वीर की शादी सुधा से करवा कर दूसरा आरव का परदा फाश करके वो घर से निकली इस दोरान प्रकाशी और अंजली ने पूरी तरीके से गलत फहमिया डाल दी है नंदिनी के दिमाग में कि पूर्वी ने सौतेला विवहा किया है बच्चों के साथ वीर की शादी धुके से करवाई और दूसरा कन्यादान किया नंदिनी का दोनों ही चीज़ें गलत हो गई यानि कि पूर्वी के फिवर में ये दोनों ही चीज़ें नहीं आई क्योंकि जिस तरीके से आरव भी निकला उसका भी अंदाजा किसी को नहीं था पूर्वी को लगा था कि आरव एक अच्छा लड़का है लेकि फिर उसने आरव का भी परदाफाश किया है कि वो किस तरह लड़का है हाला कि इसमें भी पूर्वी को ही गलत कहा जा रहा है कि कन्यादान उसने किया तो देख लेजे यह भी गढ़बढ हो गया और यह बात कहती नजराई नंदिनी अपने बाबा से इसके अनन्दिनी जो है वो पूरी तरीके से चिलाती नजर आई पूरवी पर उसने कहा मैंने तुम्हें अपनी मा माना और तुम सच मुछ मोलकी निकली ये सुनकर जैसे प्रकाशी अंज़नी के चेहरे पर ठंड़क पहुची हो तो वहीं आरो भी खुश दिख रहा था लेकिन पूरवी की राहें मुश्किल हो चुकी है जब तक कि सारी हकीकत सामने नहीं आ जाए हाला कि जल्दी सारी चीजें सामने आने वाली हैं लेकिन थोड़ा वक्त तो लगेगा यह आप आने वाले एपिसोर्स में देखेंगे फिलाल इस वीडियो में बस इतना ही